Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं class 9th की बीहाइव बुक से एक बहुत ही प्यारी सी और बहुत ही छोटी सी poem जिसका नाम है Green Snake और इसके पोएट का नाम है बी आर लक्ष्मण रॉय और ये ट्रांसलेटेड की गई है ए के रामानुजन के द्वारा। तो देखिए यहाँ पर जो पोएट हैं वो हमें बताना चाहते हैं कि एक स्नेक के बारे में जो काफ़ी हार्मलेस है, किसी को हानि नहीं पहुंचाता है, जो कि एक बेबी है और ग्रीन कलर का है। तो यहाँ पर देखिए उसे स्नेक को मारने के लिए कहा जाता है उसकी मदर के द्वारा, लेकिन वो मना कर देता है। यहाँ पर पोएट का कहना है कि वो कोई भी हानि नहीं पहुँचा रहा है किसी को, तो उसे मारना नहीं चाहिए। तो देखिए जानते हैं, पढ़ते हैं poem में, देखते हैं कि क्या पोएट उसे मारते हैं या फिर वो किसी और के द्वारा मारा जाता है। Early morning the day before yesterday. तो देखिए द डे बिफोर यस्टरडे मतलब कल से पहले वाला दिन, यानी कि हम परसों कह सकते हैं। तो देखिए अर्ली मॉर्निंग यानी कि सुबह की बात है, जल्दी सुबह की बात है और परसों की बात है। Under a slab of stone in a crack. तो देखिए slab, under a slab of stone, stone की एक स्लैब थी, उसके नीचे एक क्रैक में यानी कि एक दरार में आईज ग्लिटरिंग, आंखें जो हैं चमक रही थी। ग्लिटरिंग मीन्स होता है चमकना, आंखें चमक रही थी। फोर्क टंग, फोर्क मतलब जैसे कि एक फोर्क होता है, बिल्कुल वैसे ही एक फोर्क की तरह उसकी जीभ थी। लीकिंग एंड फ्लशिंग, जिसे वो बार बार बाहर निकाल रहा था। A frog swelling his belly, belly means होता है पेट। तो देखिए एक फ्रॉग को खा लेने की वजह से उसका जो बेली था, उसका जो पेट था वो स्वेल हो रखा था, उसमें ऐसा लग रहा था जैसे कि स्वेलिंग आ रही है। ही ले देयर क्वाइटली, और वो वहाँ पर उस दरार में बड़ी ही चुपचाप से लेटा हुआ था। A baby snake two hand long, तो देखिए वो एक बेबी स्नेक था यानी कि एक छोटा बच्चा था स्नेक का, और वो दो हाथ लंबा था। ए Green Snake, और उसका कलर कैसा था, उसका कलर था ग्रीन। तो देखिए यहाँ पर हमने फर्स्ट स्टैंजा में पढ़ा, एक दिन सुबह की बात है और पोएट कह रहे हैं कि ये परसों की बात है, परसों सुबह की एक स्टोन यानी कि एक पत्थर के स्लेब के नीचे एक क्रैक में, एक दरार में आंखें चमक रही थी और जो उसकी टंग थी स्नेक की वो फॉर्क जैसी थी, वो उसे बार बार बाहर निकाल रहा था और उसका जो बैली था, उसका जो पेट था वो फ्रॉक को खाने की वजह से ऐसा लग रहा था जैसे उसमें स्वेलिंग आ गई है। और वो वहाँ पर बिल्कुल शांति से, बिल्कुल चुपचाप से लेटा हुआ था। वो एक बेबी स्नेक दो था और दो हाथ लंबा था और वो स्नेक ग्रीन कलर का था। Poor thing, it is a green snake. तो देखिए पुअर थिंग बताया गया है कि इसमें कुछ चीज़ें बताई जाएंगी। वो एक Green Snake था, स्टिल अ बेबी, वो अभी एक छोटा बच्चा था। What harm can it do, I said, मैंने कहा कि वो किसी को क्या हानि पहुंचा सकता है, क्या हार्म कर सकता है वो किसी को।
माय फादर रिप्लाइड, लेकिन मेरे पिता इस पर जवाब देते हैं, a snake is a snake, तो एक सांप तो एक सांप होता है। एंड मदर, और मदर ने कहा, that is where everyone walks, वो कहती है कि ये वो जगह है जहाँ पर हर कोई चलता है, यहाँ से हर कोई गुजर कर जाता है। We don't need trouble, वो कहती है कि हमें कोई परेशानी उठाने की ज़रूरत नहीं है। किल इट, इसे मार दो। I can I can't I said, मैंने कहा कि मैं उसे नहीं मार सकता। तो देखिए यहाँ पर सेकंड स्टेंजा में पोएट कहते हैं कि जो स्नेक है वो ग्रीन कलर का था, वो अभी बेबी था और वो किसी को कोई हानि नहीं पहुँचा सकता था, मैंने ऐसे कहा। लेकिन पिताजी ने जवाब दिया कि एक स्नेक स्नेक होता है और मदर ने कहा कि कोई प-, हर कोई यहाँ से गुजर कर जाता है, इसलिए कोई परेशानी उठाने की ज़रूरत नहीं है, इसको मार दो। लेकिन मैंने इस पर कहा कि मैं इसे नहीं मार सकता हूँ। Father struck him with a piece of firewood, तो देखिए पिताजी ने क्या किया, फादर ने क्या किया, एक फायरवुड यानी कि जिससे आग जलाई जाती है वो लकड़ी उठाई, चेस्ड हिम आउटसाइड और उसका पीछा किया, बाहर तक उसका पीछा किया, एंड किल्ड हिम फ्लैट और उसे मार गिराया। तो देखिए थर्ड स्टेंजा में पढ़ा कि फादर जो है उसे चेस करते हैं, उसका पीछा करते हैं और एक लकड़ी से उसे मार गिराते हैं। तो देखिए यहाँ पर पोएट ये कहना चाहते हैं कि वो जो स्नेक था वो एक हार्मफुल स्नेक नहीं था, वो किसी को हानि नहीं पहुँचा रहा था, तो उसे नहीं मारना चाहिए था। बट यहाँ पर उसके पिता कहते हैं कि स्नेक स्नेक होता है और वो उसे मार गिराते हैं। तो देखिए यहीं पर आपकी poem होती है कंप्लीट। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए bye bye and take care.